वेलकम दोस्तों टू न्यू वीडियो। दोस्तों इस चैनल के ऊपर आपको मेनली देखने को मिलता है टेक प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो। साथ ही साथ मैं कुछ इजी कुकिंग भी आपके साथ शेयर करता हूं जो कि बैचलर इजीली अपने घर में पका सकते हैं। सो मेनली यही दो चीज़ मैं इस चैनल के ऊपर दिखाता हूं, लेकिन आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं कुछ अलग। आ, दोस्तों ज़्यादा कुछ नहीं है, बस एक चाय का जो कप है ना वो है, लेकिन डिज़ाइन थोड़ा यूनिक है बोल के मैंने इसको मंगाया है। वैसे तो मैं वीडियो में शो नहीं करता इस प्रोडक्ट को, लेकिन मतलब मुझे लगा कि थोड़ा यूनिक डिज़ाइन है बोल के आपको दिखाना चाहिए। एंड क्यों मैं इसको ऑर्डर किया आगे आपको बताऊंगा। चलिए पहले इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। बॉक्स के अंदर बॉक्स, कांच का चीज़ है, टूट ना जाए इसके लिए बॉक्स के अंदर बॉक्स। एंड अंदर के बॉक्स के बाहर में देखिए फोम का प्रोटेक्शन दिया गया है। सो, ये अंदर का बॉक्स को भी ओपन कर लेते हैं। ये फेमोरा की तरफ से ग्लास है, glass means cup, tea cup बोल सकते हैं इसको। दोस्तों ये देख सकते हैं, ये कप मैंने मंगाया है, थोड़ा सा जूम इन करके दिखाता हूँ। सो ये कप में खासियत क्या है, खासियत क्या है वो आपको कुछ देर बाद मालूम चलेगा। ये डबल वाल का है। सो देख सकते हैं, अगर मैं चाय अंदर डालूंगा ना तो भी देखिए ये बाहर का लेयर ऐसे दिखेगा, लगेगा कि बीच में मोटा सा कांच ऐसा दिया गया है। आपको शायद ऐसे मालूम नहीं चल रहा है। बाय द वे इसमें 300 ml तक जो लिक्विड है वो आ जाएगा। कप बहुत ही हल्का है, कप उतना भारी नहीं है। मैं सोचा था थोड़ा भारी भरकम वाला कप होगा, लेकिन कप हल्का है। एंड ये बोरोसिलिकेट ग्लास का है। सो अभी तो अच्छे से समझ में नहीं आ रहा होगा। आ, एक काम करता हूँ मैं, ये जो कागज़ है ना इसके ऊपर रख के दिखाता हूँ तो फिर शायद थोड़ा क्लियरिटी आए। सो ये कागज़ के ऊपर अभी तो और भी समझ में नहीं आ रहा है। एक काम करता हूँ, इसके अंदर हम लोग चाय डाल लेते हैं, थोड़ा चाय बनाते हैं और उसके बाद आपको मैं क्लोजअप लुक से दिखाता हूँ ये एक्चुअल में कैसा लग रहा है। सो, पानी तो डाल दिया है, अभी चाय की बारी है। ऑर्गेनिक हिमालयन ग्रीन टी का यहाँ पे टी बैग ओपन कर लेते हैं एंड इसको यहाँ पे डिप करेंगे।
सो दोस्तों ये रहा मेरा चाय, थोड़ा सा मैं जूम इन करके दिखा देता हूँ। सो देखिए ये है डबल वाल, आ, देख सकते हैं बहुत सुंदर लग रहा है। नीचे का जो साइड है दोस्तों ये बहुत ही हल्का है एंड ये इतना मोटा कांच है नहीं। एक्चुअली अंदर का वॉल अलग है और बाहर का वॉल अलग है, मतलब अलग तो नहीं है। एक्चुअली ये पूरा एक ही मोल्ड में, मतलब मोल्ड को ऐसे बनाया गया है कि पूरा ये एक बार में ही बनता है। मतलब यहाँ पे जो कांच है, मतलब जॉइंट तो यहाँ पे नहीं दिख रहा है, शायद ये टॉप में हो सकता है कि जॉइंट है लेकिन नहीं लग रहा है। ये जो कांच है ऐसे ही, मतलब ऐसे अंदर आया है, अंदर का वॉल, और ऐसे ही मोड़ के बाहर की तरफ लिया गया है। आ, मतलब ऐसा जॉइंट नहीं दिख रहा है, जो एक अच्छी चीज़ है। एंड साथ ही साथ में डिज़ाइन जो है यूनिक लग रहा है थोड़ा सा, एंड ये हल्का है बिकॉज बहुत से लोग सोचेंगे कि ये देखिए, थोड़ा सा पास से कोशिश करता हूँ दिखाने का। बहुत से लोग सोचेंगे कि अरे ये कांच तो इतना मोटा है, भारी होगा। एक्चुअली कांच मतलब अंदर जो है आउटर वॉल और इनर वॉल, इसके बीच में वैक्यूम है, मतलब दोनों अलग अलग वॉल है, अंदर का वॉल बाहर का वॉल। हाँ एक ही कांच है, उसको मोड़ के ऐसे किया गया है, लेकिन अंदर का वॉल और बाहर का वॉल अलग, बीच में पूरा वैक्यूम है, जिसके वजह से जो गर्मी है, देखिए चाय तो गर्म है, अंदर से हल्का हल्का धुआं निकल रहा है, शायद कैमरा में ना दिखे, लेकिन बाहर की तरफ में अगर साइड में भी पकड़ूँ ना, हल्का सा गर्म, हल्का सा गर्म, मतलब ज़्यादा गर्म लग नहीं रहा है, बिकॉज ये इंसुलेशन का काम भी करता है। अगर नीचे भी पकड़ूँ तो नीचे तो एकदम ही मतलब आ, कुछ पता नहीं चल रहा है, लेकिन चाय जो है चाय गर्म है। दोस्तों ऐसे चीज़ का रिव्यू तो मैं डालता नहीं, लेकिन इसको मैं क्यों मंगाया और क्यों आपको दिखा रहा हूँ, मुझे प्रोडक्ट थोड़ा सा यूनिक लगा। दोस्तों एग्जैक्ट प्राइस तो मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि प्राइस जो है वो अप डाउन होते रहता है, लेकिन ये थोड़ा महंगा है। मैंने अराउंड चार सौ रुपये से भी ज़्यादा खर्च कर दिए सिर्फ ये एक कप मंगाने के लिए। सो एक कप का प्राइस मतलब मोर देन 400, कभी 500 भी दिखेगा आपको, ऐसा अप डाउन होते रहता है। So this is it. And इसको मैंने क्यों मंगाया दोस्तों, आपको पता है मैं बहुत टाइम ऐसा होता है कि चाय या फिर कॉफ़ी नए कुछ मार्केट में आया या फिर नया कुछ मिला, कुछ डिफरेंट डिफरेंट टाइप का कॉफ़ी है, वो सब आपको वीडियो के थ्रू दिखाता हूँ। दोस्तों पहले मैं एक छोटा वाला ग्लास यूज़ करता था, लेकिन मुझे लगा कि वो उतना अच्छा नहीं आ रहा है वीडियो में, सो सिर्फ वीडियो के लिए मैं इस कप को मंगाया है। <laughs> बाय द वे थोड़ा सा चाय गिर गया, थोड़ा सा पास से दिखाता हूँ और एक बार देखिए, बाय द वे सामने Soft Box का लाइट है बोल के आपको कुछ ऐसे दिख रहा है, नहीं तो और क्लियरली दिखता था। मतलब जो शेडो है, शेडो नहीं बोलूँगा, जो रिफ्लेक्शन है वो नहीं आता था। सो देखिए ये रहा चाय और नीचे का ग्लास देखिए कैसा आता है। आ, इसका एक आ, मतलब शायद आपको इतना अच्छे से मालूम नहीं चल रहा है इंडोर में। दोस्तों ये बोरोसिलिकेट ग्लास का है, मतलब माइक्रोवेव के अंदर भी आप इसको यूज़ कर पाएंगे, लेकिन मैं रिस्क नहीं लूँगा। एंड दोस्तों ये बहुत ही हल्का है, मतलब ऐसा लग रहा है कि लगेगा तो टूट जाएगा, तो बहुत सावधानी से इसको यूज़ करना पड़ेगा। दोस्तों आपके घर में अगर गेस्ट आता है एंड आपको चाहिए premium cup to serve tea और कॉफ़ी, तो दिस इज़ परफेक्ट वन. लेकिन ये महंगा है, सो अगर आपको शो ऑफ करना है तो इसको मंगा सकते हैं। मैं तो बस ऐसे यूट्यूब वीडियोस के लिए मंगाया है, लेकिन आपको देखिए अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में गेस्ट आए उसको मतलब एक प्रीमियम कप में सर्व करे तो ये मंगा सकते हैं। इसका सेट भी मिलता है, मैं उसका लिंक भी डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। आ, दोस्तों मतलब एक चीज़ ध्यान रखिए, अगर आप मंगाते हो और बाद में मतलब गेस्ट के लिए मंगाते हो पूरा सेट एंड बाद में एक भी टूट जाए ना, तो फिर वो चीज़ दिल में लगेगी। एंड मैं ऐसे प्रोडक्ट का वीडियो नहीं बनाता हूँ, लेकिन मैं वीडियो बनाया बिकॉज मुझे जो प्रोडक्ट है, ये जो प्रोडक्ट है वो ये थोड़ा यूनिक लगा, दैट्स वाई मैं सोचा क्यों ना बनाया जाए। एंड मैंने यूट्यूब में भी सर्च किया इसके ऊपर, मतलब एक या दो शायद मैंने कुछ देखा था फ़ोटोज़ या मतलब दूसरा कोई कुछ देखा था, शायद वीडियो नहीं देखा। उसके लिए मुझे लगा कि इसका वीडियो बनाना चाहिए फेमोरा के तरफ से। ये है टी या फिर कॉफ़ी कप एंड इसका क्वांटिटी है 300 ml, अंदर 300 ml तक चाय या कॉफ़ी अंदर आ जाएगा। एंड इसका वेट भी मैं आपको बता देता हूँ, पहले चाय को ख़त्म कर लूँ। सो अभी हम लोग करने वाले हैं इस कप का वेट, ये अभी ज़ीरो है, ज़ीरो पे अभी इसके ऊपर कप को रख देता हूँ। सो जो वेट है आपको दिखेगा, सो 131 ग्राम्स। थोड़ा सा इधर उधर करता हूँ क्योंकि थोड़ा सा चेंज हो सकता है, नहीं 131 ग्राम्स। सो बहुत ही लाइट वेट है ये, आ, आपको फील ही नहीं होगा कि मतलब आप कब पकड़ा है। एक्चुअली क्या है ना, अगर ये छोटा चीज़ होता तो फिर मतलब फ़र्क पड़ता था, लगता था थोड़ा भारी है। एंड ये जो कप है ये ब्रॉड है एंड अंदर का जो एरिया है वो वैक्यूम है, इस वजह से बहुत हल्का आपको महसूस होगा हाथ में। आ, दोस्तों इस प्रोडक्ट का बेस्ट बाय लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहे तो वो बेस्ट बाय लिंक पे क्लिक करके सबसे अच्छे प्राइस में इसको परचेस कर सकते हैं। So thank you guys for watching this video, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा क्योंकि बहुत सारे नए वीडियोस आने वाले हैं।